यूट्योब ने ऐसा कौन सा प्ले बटन भेज दिया जिसमें से आग निकलती है और इस बंदे को अपने प्ले बटन से ऐसे क्या नाराजगी थी कि इसने इसका नेकलेस बनवा लिया भाई ऐसे ऐसे प्ले बटन्स है ना जिने नेल पॉलिस तक भी बनाय गया है तो वीडियो को एंड तक देखना और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कूल मलगूला डेंट डियम ये तो बहुत ही ज़्यादा पॉप्लर क्रियेटर है और ये काफी समय से यूट्यूब पर भी हैं जिसकी वजह से इनके पास OG प्ले बटन्स हैं दोस्तों अ लेकिन सर्प्राइजिंगली ये बहुत ही अच्छा बन के आया और ऐसा ही उन्हों ने अपने OG प्ले बटन्स के साथ किया था उन्होंने अपने सिल्वर प्ले बटन्स को उसके फ्रेम से बाहर निकलवा कर उसका हार बनवा दिया हाँ गाईज लिटरली एक सिल्वर चैन ज इस वज़े से इस चैनल को बहुत ही ज़्यादा सब्सक्राइबर्स मिल गए थे और किसमत से इनको भी OG प्ले बटन्स मिला था और उसी प्ले बटन्स को खोल कर इन्होंने उस पे नेल पेंट कर दिया च्यूंकि ये उसको कस्टमाइज करना चाती थी और कई लोगों को ये इन ये बहुत ही अच्छा लगा 50 million subscribers जी हां YouTube 10 million subscriber के बाद सीधा 50 million subscribers पर जंप करता है उसके बीच में किसी भी subscriber milestone पे कोई भी play button नहीं दिया जाता 50 million पर creators को custom play button दिया जाता है उनके channel के हिसाब से और वैसे तो ऐसे कई सरे channel है जिनोंने 50 million subscriber cross किया है लेकिन सबको custom play button नहीं मिलता है क्योंकि YouTube इने select कैसे करता है ये तो सिर्फ YouTube भी जानता है क्योंकि ये randomly किसी को भी दे देते हैं और कुछ लोगों को ये नहीं देते दोस्तो सबसे पहले 50 million play button PewDiePie को मिला था जिसमें कि PewDiePie के signature move यानि कि brew fist को बनाया गया था और उसे के साथ YouTube का logo भी था अब इसके बाद आता है T-Series इनको भी 50 million subscriber cross करने पर एक custom play button दिया गया था जिसमें कि T-Series का logo था और अभी ये उनके headquarter में रखा हुआ है इसके बाद कैनल कॉंट जिला का 50 million subscriber cross करने पर इस तरीके का custom play button दिया गया था जो कि काफी unique है डिसाइन में और इसके जैसा कोई भी play button नहीं है और इसके बाद आता है Blackpink का 50 million play button ये साइद इकलोता play button होगा जिसको देखकर लगता है कि ये एक play button है और fun fact ये एक नहीं बलकि 4 play button है दोस्तो Blackpink एक music band है जिसमें 4 लोग है तो इन 4 लोगों के लिए एकदम similar play button बनाया गया था ताकि हरे creator को अलग-अलग play button मिल सके और इसके बाद कई सारे channels ने 50 million subscriber cross किये लेकिन किसी को भी custom play button नहीं मिला और इसके बाद 50 million का play button एक Indian news channel को मिला था जो कि है आज तक और उनका ये play button है और ये play button कम बलकि एक simple सा award लग रहा है और इसके बाद भी अगर किसी ने 50 million subscriber cross किये है तो उनको play button नहीं मिला है यहां तक कि Mr.Beast जैसे बड़े creator को भी 50 million cross करने पर कोई भी play button नहीं मिला था हाँ उनका किसी subscriber ने उनको अपने तरब से एक play button दिया था पर YouTube ने उनको 50 million play button नहीं दिया था तो YouTube किन लोगों को custom play button देता है यह तो सिर्फ YouTube ही जाने और अगर आकरी में सबसे rare play button की बारे में बात करें तो वो है 200 million वाला play button और obviously बस दो ही ऐसे channel हैं जिनोंने 200 million subscriber cross किये हैं और वो है T-series और Mr.Beast हाला कि Mr.Beast के तो काफी recently में 200 million हुए है जो लोग YouTube के लिए play button बनाते हैं वहाँ से एक leak आई थी कि 200 million subscriber के लिए यह play button T-series को दिया जाएगा यह काफी unique है और काफी ज़्यादा अच्छा है क्योंकि इसके उपर जो diamond है वो खास France से आते हैं जो कि काफी ज़्यादा अच्छा है क्योंकि YouTube के पास gold और silver play button के तरह यह एकदम useless नहीं है useless ने मेरा मतलब की पैसे में क्योंकि इसका diamond सच में एकदम rare और कीमती है अब 50 million subscriber के बारे में भी बात करते हैं अब मैंनो जो आपको Mr.Beast वाली बात बताई जो कि इनको 50 million subscriber पर custom play button नहीं मिला था तो कई लोग काफी नराज हुए थे और तभी Daniel Craft नाम के एक YouTube चैनल ने Mr.Beast के लिए एक custom play button डिजाइन किया और उसे Mr.Beast को gift भी किया जो कि देखने में बहुत ज़ादा अच्छा लग रहा है और बस यह इकलोता नहीं है आपको जो यह दूसरा फोटो दिखाया है यह भी Mr.Beast का ही 50 million subscriber play button है और हाँ यह भी YouTube को तरफ से official नहीं आया है यह भी unofficial है इसके बाद Dude Perfect को कौन बोल सकता है Daniel Craft ने इनके लिए भी एक custom play button बनाया था क्योंकि YouTube ने 50 million subscriber होने पर इनको भी custom play button नहीं दिया था 10 million subscriber होने पर आपको diamond play button मिलता है यह बात तो सबको पता होगी लेकिन क्या आपको पता है कि 20 million subscriber होने पर एक खास तरीके का play button मिलता है जो कि custom made होता है और आस तक कई सारे channel ने 20 million subscriber cross किये है लेकिन दो ही ऐसे channel है जिनको कि ये play button मिला है और इनका reason ये है कि उनका impact बहुत बड़ा है जिसमें से पहला channel है अमिरिकास गौट टैलेंट जब इनके 20 million subscriber होएं तब इनको इस special इनके logo वाले play button दिये गए थे च्यूंकि ये एक time पर YouTube पर काफी popular थे और दूसरा जो channel है जिनको कि 20 million subscriber पर मिला था वो है Marvel आपको तो पता योगा कि Marvel का impact कितना बड़ा है तो उनको 20 million subscriber होने पर Tony Stark की building बना कर और इसका officially cost तो यूटूब नहीं बताता लेकिन और अगर कोई से खरिदना चाता है तो ये millions of dollars में होते हैं 20 million से भी ज़्यादा subscriber है लेकिन जब इस पर 7-8 million subscriber थे तब इन्होंने अपने लिए खुद का play button बनाया था जो कि बहुत ज़्यादा cool है दिखने में इन्होंने इसका design थोड़ा बहुत diamond play button जैसा लिया था लेकिन ये उससे काफी ज़्यादा cool है और कमाल की बात तो ये है कि इस play button में literally fire भी निकलती है celebration वाली अब बताओ कि आपने इतना amazing play button देखा है और अगर हाँ आपने इसको पहली बार देखा है तो हमारे चैनल को subscribe और वीडियो को like करना बिल्कुल ना बोले च्यूकि ऐसे amazing वीडियो आपको हमारे चैनल पर ही देखने को मिलेंगे तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी और हाँ अगर अच्छी लगी हो कि चैनल को subscribe करना बिल्कुल ना बोले तो मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक के लिए bye bye thanks for watching this video